नमस्कार, TARGET with Alok online institute के साप्ताहिक करंट अफेयर्स में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्र। अपने इस खास कार्यक्रम में हम बीते सप्ताह की उन सभी जरूरी खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकती हैं। खबरों में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आपको मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए तारीखों को घोषित कर दिया है। अब ऐसे में देखा जाए तो ठीक नौ महीने का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। आईएएस और पीसीएस परीक्षाओं के लिए प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन एक विस्तृत चुनौती के रूप में है। श्रेष्ठ शिक्षकों की टीम के साथ TARGET with Alok इंस्टीट्यूट में आईएएस और पीसीएस टारगेट ऑनलाइन बैच में कक्षाएँ 15 सितंबर से प्रारंभ हो रही हैं, जिसके लिए 9 महीने की अवधि निर्धारित की गई है। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता भी विकसित करते हैं, जिससे बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1150 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम के तहत प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य अध्ययन और सीसेट, मुख्य परीक्षा में सामान्य अध्ययन और निबंध शामिल है। इसके अंतर्गत प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज होगा। सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए तैयार कराया जाएगा। प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित और सारगर्भित नोट्स, सीसेट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएँ। इस बैच में प्रवेश लेने के लिए nine nine one eight triple zero four five four पर एंट्री आई ए एस लिखकर व्हाट्सएप करें। हमारे इस बैच से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के साप्ताहिक करंट अफेयर्स की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों की आय दोगुनी करके सरकार के लक्ष्य के तहत मत्स्य पालन क्षेत्र का निर्यात बढ़ाने के उद्देश्य से 10 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का शुभारंभ किया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस योजना को बिहार से शुरू किया गया। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ई गोपाल नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया। इस एप्लीकेशन के जरिए किसानों को ई मार्केट प्लान उपलब्ध कराया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि मछली पालन की योजना में बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक रुपए खर्च किए जाएँगे।
समुद्र से लेकर तालाब तक मछली पालन पर जोर देने के लिए व्यापक योजना पर काम चल रहा है। इस योजना के जरिए सरकार का उद्देश्य मछली पालन के निर्यात को बढ़ाकर एक लाख करोड़ तक पहुंचाना है। मत्स्य संपदा योजना का लाभ केवल मछुआरा समुदाय से संबंध रखने वाले लोगों को मिलेगा। इसके साथ जलीय क्षेत्रों से संबंध रखने वाले और जलीय कृषि का कार्य करने वाले या इसके लिए इच्छुक व्यक्ति ही इस योजना के पात्र होंगे। समुद्री तूफान, बाढ़, चक्रवात जैसी किसी भी प्राकृतिक आपदा से प्रभावित मछुआरों को भी इसका लाभ मिलेगा। भारत चीन सीमा विवाद के बीच सरकार ने चीन के लिए सख्त वीजा मानदंड लागू करने का फैसला लिया है। यह मानदंड चीन को अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे प्राइम रेफरल श्रेणी के देशों के बराबर लाएँगे। गृह मंत्रालय ने नए दिशा निर्देशों में चीनी नागरिकों के लिए विशिष्ट प्रावधान पेश किया है। इसके तहत विदेशी क्षेत्रीय पंजीकरण कार्यालय को रिपोर्ट करना भी शामिल है। गृह मंत्रालय के अनुसार देश में चल रहे यात्रा प्रतिबंधों के मद्देनजर वीजा नियमों में यह बदलाव किया जा रहा है। नए नियमों के मुताबिक चिकित्सा, रोजगार, छात्र और अनुसंधान वीजा के अनुदान की शर्तों के बारे में कहा गया कि अगर चीनी व्यापार वीजा धारकों का प्रवास एक कैलेंडर वर्ष में 180 दिनों से अधिक होगा तो उन सभी चीनी व्यापार वीजा धारकों के लिए अपने प्रवास के दौरान खुद को एफआरआरओ में पंजीकृत कराना आवश्यक है। एफआरआरओ को प्रत्येक मामले और योग्यता के आधार पर चीनी नागरिकों को व्यापार वीजा प्रदान करने के लिए अधिकृत किया गया है। गृह मंत्रालय ने चीनियों के लिए तीन श्रेणियों में वीजा प्रदान करने की बात कही। विदेशों में भारतीय मिशन एक मान्यता प्राप्त भारतीय संगठन से प्राप्त नियंत्रण पत्र पेश करने वाले चीनी नागरिकों को एक छह महीने का बहुप्रविष्टि बी वीजा प्रदान करने में सक्षम होंगे, बशर्ते भारत में उनके रुकने की अवधि 120 दिनों से कम हो। दूसरा 60 दिनों का एकल प्रविष्टि वीजा है जो किसी मान्यता प्राप्त भारतीय संगठन से प्राप्त नियंत्रण पत्र पेश नहीं कर सकेगा, लेकिन उसके पास विधिवत अधिकृत चीनी संगठन का एक पत्र होगा। तीसरी श्रेणी में कम अवधि वाला एक प्रविष्टि बी वीजा शामिल है। यह ऐसे नागरिकों के लिए 60 दिनों से अधिक की अवधि के लिए नहीं दिया जाएगा जो विदेश में भारतीय मिशनों द्वारा मंजूरी और कोई भी दस्तावेजी सबूत नहीं दे पाएँगे। बीते 10 सितंबर को पूरे विश्व में विश्व आत्महत्या निवारण दिवस मनाया गया। इस दिवस का उद्देश्य लोगों में आत्महत्या को रोकने के लिए जागरूकता फैलाना है। विश्व आत्महत्या निवारण दिवस विश्व स्वास्थ्य संगठन के सहयोग से International Association for Suicide Prevention द्वारा मनाया जाता है।
इसका मुख्य उद्देश्य आत्महत्या रोकने के लिए मिलकर कार्य करें। गौरतलब है कि विश्व में प्रति 40 सेकंड में एक आत्महत्या हो जाती है। 15 साल से 29 साल के युवाओं के बीच मृत्यु का दूसरा प्रमुख कारण आत्महत्या ही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 10 सितंबर को बॉलीवुड अभिनेता और पूर्व लोकसभा सांसद परेश रावल को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। इस पद पर वह राजस्थानी कवि, आलोचक, रंगमंच निर्देशक और अनुवादक अर्जुन देवचारण का स्थान लेंगे। आपको बता दें कि साल 2014 में परेश रावल को पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। गौरतलब है कि एनएसडी विश्व के अग्रणी नाट्य प्रशिक्षण संस्थानों में से एक और भारत में अपनी तरह का यह एकमात्र संस्थान है। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा पूर्ण वित्त पोषित यह संस्था संगीत नाटक अकादमी द्वारा उसकी एक इकाई के रूप में उन्नीस सौ उनसठ में स्थापित की गई थी, जो साल 1975 में एक स्वतंत्र संस्था बन गई। 8 सितंबर को संपूर्ण विश्व में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। कोविड 19 महामारी के इस दौर में साल 2020 के लिए इस दिवस की theme literacy teaching and learning in the COVID 19 crisis and beyond निर्धारित किया गया। गौरतलब है कि साल 1965 में यूनेस्को ने प्रतिवर्ष 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाने की घोषणा की थी। 7 सितंबर को संपूर्ण विश्व में नीले आसमान के लिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस यानी international day of clean air for blue skies मनाया गया। गौरतलब है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 19 दिसंबर 2019 को साल 2020 से प्रतिवर्ष 7 सितंबर को इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की थी। इस मौके पर केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत चलाई जा रही विभिन्न गतिविधियों की समीक्षा की। व्यक्तिगत सिविल सेवकों की क्षमता और संस्थागत क्षमता निर्माण के उद्देश्य से 2 सितंबर 2020 को पीएम मोदी की अगुवाई में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मिशन कर्मयोगी को शुरू करने की मंजूरी दी। कैबिनेट के इस फैसले के बाद मीडिया ब्रीफिंग के दौरान केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि इस मिशन से अधिकारियों और सरकारी कर्मचारियों को उनकी क्षमता निर्माण का एक मौका मिलेगा। इसके जरिए सिविल सेवकों को अधिक रचनात्मक, सृजनात्मक, विचारशील, नवाचारी, प्रगतिशील, अधिक क्रियाशील, ऊर्जावान, पारदर्शी और प्रौद्योगिकी समर्थ बनाते हुए भविष्य के लिए तैयार करना है। इस राष्ट्रीय कार्यक्रम के तहत सिविल सेवकों के लिए क्षमता निर्माण की नींव रखी जाएगी ताकि वे दुनिया में सर्वोत्तम प्रथाओं से सीख लेते हुए भारतीय संस्कृति में उलझे रहें।
इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि नौकरशाही में व्यापक सुधार के लिए कैबिनेट द्वारा राष्ट्रीय सिविल सेवा क्षमता निर्माण कार्यक्रम मिशन योगी को मंजूरी दी गई ताकि सरकार में मानव संसाधन प्रबंधन की पद्धति में मूलभूत सुधार लाया जा सके। इस मिशन को एकीकृत सरकारी ऑनलाइन प्रशिक्षण आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म की स्थापना करके कार्यान्वित किया जाएगा। इसके लिए सिविल सेवकों को उनके पद की आवश्यकताओं के अनुरूप आवंटित कार्य को उनकी क्षमताओं के साथ जोड़ा जाएगा। साथ ही ऑनलाइन सीखने की पद्धति पर भी जोर दिया जाएगा। शिक्षण सामग्री संस्थानों और कार्मिकों सहित साझा प्रशिक्षण अवसंरचना परितंत्र को विकसित किया जाएगा। प्रत्येक कर्मचारी के लिए वित्तीय अंशदान के जरिए साझा व एक समान परिवेश तंग के सृजन और साझाकरण के लिए अपने संसाधनों को सीधे तौर पर निवेश के लिए सभी केंद्रीय मंत्रालयों और विभागों को समर्थ बनाया जाएगा। इतना ही नहीं, क्षमता विकास, विषय वस्तु निर्माण, उपयोगकर्ता फीडबैक और दक्षताओं की मैपिंग और नीतिगत सुधारों के लिए क्षेत्रों की पहचान संबंधी पक्षों के संबंध में आई गॉट कर्मयोगी द्वारा दिए गए आंकड़ों का विश्लेषण भी किया जाएगा। इसके लिए सार्वजनिक मानव संसाधन परिषद होगी, जिसमें प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में चुने गए मंत्री, मुख्यमंत्री, सार्वजनिक मानव संसाधन पेशेवर और वैश्विक विचारक शामिल होंगे, जो सिविल सेवा सुधार कार्य और क्षमता विकास को कार्य नीति के दिशा प्रदान करेगा। इसके अलावा सहयोग और सह साझाकरण के आधार पर क्षमता विकास परिवेश या व्यवस्था के प्रबंधन और नियमन में एक समान दृष्टिकोण निश्चित करने के लिए एक क्षमता विकास आयोग भी होगा। कैबिनेट सचिव की अगुवाई में एक समन्वय इकाई भी बनेगी, जिसमें चुने हुए सचिव और कैडर को नियंत्रित करने वाले अधिकारी शामिल होंगे। इसमें 2020-21 से 2024-25 तक 46 लाख कर्मचारियों को शामिल करने के लिए तकरीबन 510.86 करोड़ रुपए व्यय किया जाएगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले हर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। इसको रोकने का एकमात्र उपाय ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग है। इसी को ध्यान में रखते हुए हाल ही में Institute of Genomics and Integrative Biology यानी आईजीआईबी और International Centre for Disease Control यानी एनसीडीसी के वैज्ञानिकों ने मास स्पेक्ट्रोमीटर का प्रयोग करके आरटीपीसीआर की तुलना में पंचानवे प्रतिशत तक सटीक और 100 प्रतिशत तक स्पष्टता के साथ कोरोना का पता लगाने में सफलता हासिल किया है। मास स्पेक्ट्रोमीटर से कोविड 19 का पता लगाने में मात्र तीन मिनट का समय लगता है, जो आरटीपीसीआर।
टेस्ट से काफ़ी कम है। वहीं मास स्पेक्ट्रोमीटर की पूरी प्रक्रिया में 30 मिनट का समय लगता है, जिसमें सैंपल इकट्ठा करना भी शामिल है। इस नई तकनीक से आरएनए को बिना बढ़ाए हुए कोविड 19 का पता लगाया जा सकता है। वहीं आरटीपीसीआर टेस्ट में आरएनए को परिवर्तित करना पड़ता है, यानी बढ़ाना पड़ता है। इसकी प्रामाणिकता की जांच के लिए शोधकर्ताओं ने शुरुआत में 14 नमूनों का परीक्षण किया और फिर अगले चरण में कोरोना के तिरसठ नमूनों का उपयोग करके इसकी पुष्टि किया। मास स्पेक्ट्रोमीटर एक विशाल विश्लेषणात्मक तकनीक है जो आयनों के द्रव्यमान आवेश के अनुपात को मापती है। न्यूगिनी में विलुप्त हो रहे सिंगिंग डॉग की एक दुर्लभ प्रजाति को 50 वर्षों बाद शोधकर्ताओं ने खोज निकाला है। न्यूगिनी के इस सिंगिंग डॉग को उसके अनूठे चीख और भौंकने के लिए जाना जाता है। कुत्तों के इस प्रजाति को साल 1970 में ही विलुप्त माना गया था, लेकिन साल 2016 में इस जंगली कुत्ते के मौजूदगी के संकेत मिले थे, तभी से वैज्ञानिकों की एक टीम इसे खोजने में लगी थी। इस दुर्लभ प्रजाति के कुत्ते को न्यूगिनी के पहाड़ी गोल्ड माइन वाले क्षेत्र में पाया गया है। ये कुत्ते एक हार्मोनिक ध्वनि उत्पन्न करते हैं जिसकी तुलना हम्पबैक व्हेल से की जा सकती है। हालांकि 1970 के दशक में पकड़े गए लगभग 200 सिंगिंग डॉग संरक्षण केंद्रों और चिड़ियाघरों में रह रहे हैं, लेकिन पिछले 50 वर्षों में इनकी कोई भी प्रजाति अपने मूल निवास यानी जंगल में नहीं देखी गई। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व का विस्तार किया जाएगा। असम सरकार ने इस अतिरिक्त क्षेत्र को जोड़ने की मंजूरी दी है। सरकार का मानना है कि यह अतिरिक्त क्षेत्र बेहतर वन्यजीव संरक्षण सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है। काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के असम राज्य में है। यह पार्क भारत का एक प्रमुख पार्क है जो दुनिया की एक सींग वाले गैंडों की आबादी का दो तिहाई हिस्सा संभाले है। इस राष्ट्रीय उद्यान का नाम विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल है। काजीरंगा पार्क में बहुमुखी जैव विविधता है जो इस पार्क को महत्वपूर्ण और लोकप्रिय पर्यटन स्थल बनाती है। इस उद्यान में जंगली भैंस, हिरण, हाथी, चीनी पैंगोलिन, सुस्त भालू जैसे प्राणी निवास करते हैं। प्रत्येक वर्ष 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य नारियल की उपज को बढ़ाने के लिए जागरूकता पैदा करना है। एशिया प्रशांत नारियल समुदाय यानी एपीसीसी द्वारा साल 2009 से ही इसका आयोजन किया जा रहा है। इस वर्ष विश्व नारियल दिवस की theme put resources into coconut to spare the world है।
भारत में सबसे ज़्यादा नारियल का उत्पादन केरल में होता है। इसके अलावा नारियल का उत्पादन तमिलनाडु और कर्नाटक में भी किया जाता है। राष्ट्रीय नारियल बोर्ड भी नारियल के उत्पादन और विकास के साथ ही इससे जुड़े अन्य उत्पादों जैसे सॉफ्ट ड्रिंक, चिप्स और जैम पर भी काम कर रहा है, जिससे इन उत्पादों को विश्व बाजार में बढ़ावा दिया जा सके। तीन सितंबर को हरिकेन नाना अमेरिकी देश बेलीज के तट से टकराया। यह साल 2020 का पांचवां हरिकेन था। इस तूफान की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा थी, जिसमें मामूली नुकसान हुआ। हरिकेन एक प्रकार का तूफान है जिसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। इनको शक्तिशाली और विनाशकारी तूफान की श्रेणी में रखा जाता है। इनकी उत्पत्ति अटलांटिक बेसिन में होती है। वैज्ञानिकों के अनुसार एक उष्णकटिबंधीय तूफान को तब हरिकेन कहा जाता है जब इसके हवा की गति 115 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा होती है। अटलांटिक हरिकेन मौसम की अवधि 1 जून से 30 नवंबर के बीच होती है। एक औसत हरिकेन मौसम में लगभग 12 हरिकेन आते हैं, जिनमें से तीन प्रमुख हरिकेन के साथ छह सामान्य हरिकेन होते हैं। वहीं पूर्वी प्रशांत तट पर हरिकेन मौसम की अवधि 15 मई से 30 नवंबर के बीच होती है। National initiative for developing and harnessing innovation यानी निधि कार्यक्रम के तहत रिहायशी उद्यमी कार्यक्रम यानी ईआईआर पर एक विवरण पुस्तिका लॉन्च किया गया। ईआईआर कार्यक्रम को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के निधि के तहत शुरू किया गया है। यह कार्यक्रम 18 महीने की अवधि के लिए एक आशाजनक तकनीकी व्यावसायिक विचारों को आगे बढ़ाने के लिए क्षमतावान या उभरते उद्यमियों का समर्थन करता है। इसके अंतर्गत अधिकतम 12 महीनों में प्रत्येक ईआईआर को 3.6 लाख रुपए के अधिकतम समर्थन के साथ प्रत्येक माह तीस हजार रुपए तक दिया जाएगा। भारत सरकार का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग यानी डीएसटी द्वारा ज्ञान आधारित प्रौद्योगिकी संचालित नवाचारों और विचारों को लाभदायक स्टार्टअप में बदलने के उद्देश्य से निधि कार्यक्रम की शुरुआत किया गया है। मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरामथांगा ने असम राइफल से अपना बेस राजधानी आइजोल के केंद्र से हटाकर तकरीबन 15 किलोमीटर दूर जोखवासांग नामक स्थान पर शिफ्ट करने के लिए कहा है। यह गतिरोध 18 अगस्त से शुरू हुआ, जब असम राइफल्स के छियालीसवीं बटालियन के 15 जवानों ने कथित तौर पर कोविड 19 सुरक्षा प्रोटोकॉल की अनदेखी करते हुए राज्य में अपना कार्य जारी रखा। इससे पहले दक्षिण मिजोरम नेशनल फ्रंट सरकार ने वर्ष 1988 में एक मुठभेड़ में 12 नागरिकों के जान गंवा देने के बाद असम राइफल्स को अपना बेस आइजोल से स्थानांतरित करने के लिए कहा था।
असम राइफल्स को नॉर्थ ईस्ट का प्रहरी कहा जाता है। यह भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है। इसका गठन साल 1835 में कछावर लेवी नामक यूनिट के रूप में किया गया था। बाद में साल 1917 में इसको आधिकारिक रूप से असम राइफल्स के नाम से जाना जाने लगा। असम राइफल्स ने दोनों विश्व युद्धों में भाग लिया है। वर्चुअल रूप से 3 सितंबर को रूस की अध्यक्षता में पांचवां ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार प्रहलाद सिंह पटेल द्वारा भारत का प्रतिनिधित्व किया गया। इस बैठक में ब्रिक्स देशों में सांस्कृतिक क्षेत्र पर महामारी की स्थिति के प्रभाव पर विचार विमर्श किया गया। साथ ही इसमें ब्रिक्स के भीतर संयुक्त सांस्कृतिक ऑनलाइन परियोजनाओं के कार्यान्वयन की भी समीक्षा की गई। इस बैठक में ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के सांस्कृतिक मंत्रालयों के शिष्टमंडलों ने बैठक में भाग लिया। इस बैठक में भारत ने सुझाव दिया कि साल 2021 के अंत तक ब्रिक्स अलायंस ऑफ म्यूजियम के तत्वाधान में सभी विषय वस्तुओं पर एक डिजिटल ऑनलाइन प्रदर्शनी की मेजबानी करने पर विचार होना चाहिए। साथ ही ब्रिक्स अलायंस ऑफ लाइब्रेरीज के साथ मिलकर 2021 में भारत की ब्रिक्स प्रेसिडेंसी के दौरान ब्रिक्स कॉर्नर खोलना चाहिए, जो ब्रिक्स देशों से संबंधित सूचनाओं को प्रसारित करेगा, जो इतिहास की संस्कृति से संबंधित होंगे। हाल ही में आईआईटी तिरुपति आईआईएसईआर तिरुपति के साथ मिलकर एक पोर्टेबल ऑप्टिकल कैविटी विकसित किया है। इस तकनीक से बड़ी आसानी से पीपीई किट को संक्रमण मुक्त किया जा सकता है, जिससे पीपीई किट का कई बार आसानी से उपयोग किया जा सकता है। साथ ही पीपीई के रूप में जमा हो रहे ठोस और खतरनाक कचरे को भी इस तकनीक के माध्यम से रोका जा सकता है। यह तकनीक व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों यानी पीपीई के अलावा अन्य घरेलू वस्तुओं के कुशल और तीव्र परिशोधन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में सक्षम है। इसका उपयोग स्वास्थ्य पेशेवरों और अन्य कोविड 19 योद्धाओं द्वारा किया जाएगा। इस तकनीक से आर्थिक व्यय के भार में कमी आएगी और साथ ही सभी लोगों की आवश्यक व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों यानी पीपीई तक पहुँच हो पाएगी। हाल ही में दक्षिण पश्चिम रेलवे द्वारा बंगलुरु से सोलापुर तक पहली बार रोल ऑन रोल ऑफ यानी रोरो सेवा को प्रारंभ किया गया। बंगलुरु से सोलापुर खंड पर रोरो रेल सेवाएँ भारतीय रेलवे में मात्र निजी तौर पर संचालित रोरो ट्रेन सेवाएँ होंगी।
रोरो सेवा विभिन्न वस्तुओं से भरे सड़क वाहनों को खुले रेलवे वैगनों पर ले जाने की एक तकनीक है। इसका अर्थ सड़क और रेल परिवहन की सर्वोत्तम विशेषताओं का संयोजन है। रोरो सेवा एक मल्टी मॉडल डिलीवरी मॉडल है जो माल और आवश्यक वस्तुओं को ले जाने की तीव्र गतिविधि और शहरों के बीच सड़कों पर लगने वाले जाम के कारण ट्रकों को गंतव्य तक पहुँचने में लगने वाले समय को कम करता है। इससे कार्बन का उत्सर्जन कम होगा और ईंधन की खपत भी कम किया जा सकेगा। Railway board ने रेलगाड़ियों, रेलवे स्टेशनों और रेल परिसरों पर भीख मांगना और धूम्रपान करने की क्रियाकलाप को अपराध की श्रेणी से बाहर कराने के लिए एक प्रस्ताव बनाकर कैबिनेट से पास कराने की प्रक्रिया में है। आपको बता दें, कैबिनेट सचिवालय ने एक निर्देश में कहा था कि उन नियमों और कानूनों को निरस्त किया जाएगा जिसमें छोटी मोटी गलती के लिए जेल भेजा जाता है या जुर्माना वसूला जाता है। Railway board कैबिनेट सचिवालय के इसी निर्देश के आधार पर यह प्रस्ताव ला रहा है। गौरतलब है कि रेलवे अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा 144 के तहत रेलगाड़ी या रेलवे परिसर या प्लेटफॉर्म पर भीख मांगते पकड़ा जाता है तो उस पर एक हजार रुपये तक का जुर्माना या एक वर्ष की सजा या दोनों हो सकता है। वहीं धारा एक सौ सड़सठ के तहत ऐसे स्थानों पर धूम्रपान करने के लिए जेल की सजा का प्रावधान किया गया है। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी ISA द्वारा विश्व का पहला सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस वर्चुअल सम्मेलन में एक सौ उनचास देशों से छब्बीस हजार से अधिक प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। इस सम्मेलन का उद्देश्य सौर प्रौद्योगिकी विशेषताओं को प्रस्तुत करना और चर्चा करने के लिए प्रमुख हितधारकों को एक साथ एक मंच पर लाना है। इस सम्मेलन में सस्ती और टिकाऊ स्वच्छ हरित ऊर्जा में तेजी लाने के विकल्पों पर भी विचार किया गया। उत्तराखंड सरकार संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए संस्कृत ग्राम का निर्माण कर रही है। शुरुआती दौर में प्रयोग के तौर पर संस्कृत ग्राम का निर्माण चमोली जिले के किमोठा गांव और बागेश्वर जिले के भंटोला में किया गया है। आपको बताते चले कि उत्तराखंड की दूसरी आधिकारिक भाषा संस्कृत है। उत्तराखंड सरकार वर्तमान में संतानवे संस्कृत विद्यालयों का संचालन कर रही है, जहां प्रतिवर्ष औसतन 2100 छात्र पढ़ते हैं। Rogan art कलाकारों ने अपनी आजीविका चलाने के लिए कोविड 19 से बचाव के लिए उपयोग किए जाने वाले मास्क पर Rogan art को चित्रित करना शुरू कर दिया है। Rogan art एक प्राचीन कपड़ा कला है जिसकी उत्पत्ति 300 वर्ष पूर्व भारत में गुजरात के कच्छ में प्रचलित हुआ था। रोगन फारसी मूल का शब्द है जिसका अर्थ तेल होता है। Rogan art कपड़े पर पेंटिंग करने की तकनीक है जिसमें अरंडी के तेल और प्राकृतिक रंगों से बने एक समृद्ध चमकीले रंग का उपयोग किया जाता है।
केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय Shikshak parv के अंतर्गत 10 और 11 सितंबर को ऑनलाइन माध्यम से 21वीं सदी में स्कूल शिक्षा पर दो दिवसीय सम्मेलन को आयोजित किया। शिक्षकों को सम्मानित करने और नई शिक्षा नीति 2020 को आगे बढ़ाने के लिए 8 से 25 सितंबर तक Shikshak parv मनाया जाता है। फिलहाल साप्ताहिक करंट अफेयर्स के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।